गोलगप्पे के लिए बहुत ही टेस्टी चटपटी ये आलू मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन उबले हुए आलू लिए हैं, जिसे कि हम छील के हाथों से रफली मैश कर लेंगे। और एक परफेक्ट टेक्सचर के लिए इसे हम एकदम बारीक पेस्ट की तरह बिल्कुल भी मैश नहीं करेंगे, क्योंकि जब सारी चीज़ें हम आगे मिक्स करेंगे ना तो ये ऑटोमेटिक और भी ज़्यादा मैश हो जाएगा। तो देखिए इसमें कुछ बड़े बड़े टुकड़े भी हैं। अब इसमें हम ये कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक medium size के प्याज को ऐसे बारीक काट कर डाला है। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग प्याज थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी आप प्याज खाना पसंद करते हैं। और इन केस अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसमें प्याज ना डालें। इसमें हम ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डालेंगे, साथ ही इसमें हम थोड़ा सा ये बॉईल किया हुआ वाइट मटर भी डालेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये जो वाइट वाला मटर आता है ना, उसे रात भर पानी में भिगोने के लिए रखा था ताकि ये अच्छे से फूल जाए। आप यहाँ पे चाहे तो इसकी जगह पे काबुली चना या फिर साबुत मूंग दाल का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर चाहे तो आप ब्राउन वाला चना भी यूज़ कर सकते हैं, जिसे कि हम काला चना भी बोलते हैं। अब बॉईल करने के लिए इसे हम एक प्रेशर कुकर में डालेंगे और ज़रूरत के अकॉर्डिंग इसमें हम ये पानी भी डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे करीब दो कप ये पानी डाला है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम ये नमक भी डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे करीब डेढ़ छोटा चम्मच ये नमक डाला है। साथ ही इसमें हम आधा छोटा चम्मच के करीब ही हल्दी पाउडर भी डालेंगे। और बस प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके एक सीटी आने तक फ्लेम को हाई रखेंगे। जैसे ही इसमें एक सीटी आ जाए, फ्लेम को मीडियम करके इसे हम कम से कम 10 से 12 सीटी आने तक पकाएंगे, या फिर घड़ी के टाइम से मीडियम फ्लेम पर आप इसे 20 से 25 मिनट आराम से पकने दें। और यहाँ पे आपको इस मटर की क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा होगा, तो इतना हम पूरा इस मसाले में यूज़ नहीं करेंगे, जितना हमें ज़रूरत लगेगा हम उतना ही यूज़ करेंगे। बाकी का हम छोला वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो बस जब ये अच्छे से बॉईल हो जाए तो हम अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसे थोड़ा सा ज़्यादा या फिर कम डाल सकते हैं। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम ये नमक भी डालेंगे। तो नमक आप थोड़ा सा हिसाब से ही डालें, क्योंकि हमने मटर को बॉईल करने वक्त भी नमक डाला था। इसमें हम आधा छोटा चम्मच के करीब ये भुना हुआ जीरा पाउडर भी डालेंगे। तीखापन के लिए इसमें हम ये कूटी हुई लाल मिर्च का यूज़ करेंगे, लेकिन अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह पे सिंपली रेड चिली पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और बस हाथों की मदद से एक बार इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें और कुछ एक्स्ट्रा मसाला डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इन सभी को मैंने आपस में अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कि आलू जो है वो पहले से ज़्यादा मैश हो चुका है। अब एकदम ठेले वाला टेस्ट और टेक्सचर के लिए इसमें हम दो से तीन बड़े चम्मच ये गोलगप्पे वाला पानी डालेंगे और बस एक बार फिर से इन सभी को आपस में अच्छे से मिला लेंगे। और गोलगप्पे के लिए बहुत ही टेस्टी तीन अलग-अलग तरह की खट्टी, मीठी, तीखी पानी की रेसिपी मैंने आप सभी के साथ शेयर की हुई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा, आपको वो बहुत ही पसंद आएगा।
वीडियो की लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी या फिर इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएगा, आप वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। और घर पे ही हम बहुत ही आसानी से आटे और सूजी के गोलगप्पे कैसे बना सकते हैं उसकी भी रेसिपी मैंने आप सभी के साथ शेयर की हुई है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर वीडियो के एंड में भी मिल जाएगा, आप ज़रूर देखिएगा, आपको वो वीडियो बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स लीजिए, ये गोलगप्पे के लिए आलू मसाला पूरी तरह से रेडी हो चुका है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको ये मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें ताकि मेरे जितने भी न्यू रेसिपीज़ आएँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।